सब्सक्राइuing किजिए सुमित ओंलाईन लाइन को दूड़े इसे तरह की वीडियो देखने के लिए सुमित ओंलाईन क्लासीज के एक नई एफेशोड में आपका स्वा गत इत तो चलिए दोस्तों आज का डिसकेशन स्टार्ट करते हैं तो नेक्स कोशिन है हमारे पास 23 फ्रॉंग फॉलाइंग बैलन सीट दे रहे हैं लोग और शोट की दो बाई है एक कना मैं लोग और एक कना मैं शोट लिखा है कल्कुलेट करो इंटर स्टों के तना लगाना है एट परसेंट पर एनम भी स्टिफ परस्ट मार्च 2100 फिफटीं बैलन सीट दे रही कि वहां इसे लेक्वार च्टिए करना यह हमारा पूरा साल है यह पुरा साल लेते हैं कि यह कोन रहे पास लोग और यह कोने सोंट है अगर हम बात करें शोर्ड की तो शोर्ड की कितनी दिर की है 1,40,000 ठीक है नेक्स्ट अगर हम बात करें प्रोफिट और लोस अप्रोप्रोपिशन का 1,00 ऐसा प्रोफिट है जो आपने रिजर्व रख लिया अब डिस्टिबूट नहीं है picks asset कोई लेना देना नहीं है drawing कहता है जो अबने अभी निकाली नहीं है 40,000 ऐसी है ची कहेड़ना other asset कितनी है 60,000 इसकेयां यहाँ पर drawing लिखने लोंग की drawing है जो निकाली नहीं है during the year long कितनी drawing किया है 40,000 लेकिन 40,000 में 40,000 उसने यहां पर शोवट के दिखा झाले नहीं रखी तो हम इसको डील करेंगे लिगा कितना यह है पास वन लाक फिटी ताउजट जिसमें से वन लाक रिजर्व रखा है तो कितना डिवाइड कर चुकि आप तचास वजार डिवाइड कर चुकि वन लैक तो आपने क्या कर लिए है रिजर्व रख लिए कैलकुलेट करो बीगिनिंग टो मिल डिफा sap लो तो वहीं क्या को एकर रें तो वहीं पैसे निकाले हैं यहां दिखा रहे हैं लेकिन भाने दिखारे सोटने निगाल लिए हैं तो शोटने कितने निंपाल लिए हैंand 50,000 निकाल ली हैं तो इसके क्या हो चुके हैं इसमें से माइनस हो चुकी है और जो प्रोफिट था वो कितना था 1,50,000 और जिसमें से एक लाग आपने रिजर्व रख लिए बाकि कितना बच गया 50,000 और यह आपने वो एड है चीक है और तो कुछ चैन के अंदर कुछ बात नहीं है तो अगर ओपने कैपिल निकाले है लोंग की तो यह 1,60 था लास्ट में क्लोजिंग कैपिटल तो इसमें से कहता है 25,000 तो प्रोफिट के हैं वो तो आप माइनस करोगी कितना माइनस करोगे 25,000 तो कितना बच 35,000 आपकी ओपनिंग कैपिटल हो जाएगी किसकी लोंग की अगर शोट की बात करें तो कितना था 1,40,000 तो इसकी क्लोजिंग कैपिटल थी इसके अंदर 25,000 का प्रोफिट एड था और 50,000 आप माइनस कर चुके तो एड करोगे तो आपकी जो ओपनिंग कैपिटल आएगी वह आएगी 1,65,000 चीक है और इसको आपने गेडील करने तो अगर आप लोंग पे इंटरस्ट और लगाओगे और अगर आप शोट के लगाओगे लोंग पे लगाओगे तो कितना है आपके पास 1,35,000 आपके पास ओपनिंग कैपिटल है और किस रेट से लगाना है आपको 8 यहां पर दस हजार आट सो जो अमाउंट बन जाएगा किसका लोंग का और शोट की बात करें तो कितना बनेगा यह 1650 कितने से करोगे आठ से तो कितना आजेगा यह 13,200 हमारा अमाउंट आजेगा अगर हम प्रोफिट और लोस अप्रोप्रिशन के अंदर इसकी ट्रीटमेंट की बात करें तो क्या आएगा टू इंट्रस्ट ओन कैपिटल किसको देना यह लोंग को देना ह है 10,800 और शोट को कितना देना है 13,200 चीक है तो 13,800 दस और 13 कितने जाते हैं 23 और एक ही हो जाता है 24,000 हमारा इंट्रस्ट ओन कैपिटल आजेगा यहां को ने लोंग और यहां को ने शोट यहां लोंग और यहां पर शोट यहां क्या लिखेंगे बाइब बैलेंस बीडी ब्रोड डाउन ओपनिंग बैलेंस कितना था हमारा वन लैक थर्टी पाइव थाउजड और वन लैक सिक्स्टी फाइव थाउजड ठीक है शोट के लिए अगर हम बात करें उसके बाद क्या किया इसने ड्रोइंग की किसने की ड्रोइंग यह टाउजेंट उसके बाद कि मिलाकोऑ इंटर्स टोन यके फिटल कितना मिला है तस गाज़ा रट सों और तेरहाजार फिए अजय गया चाहता था य। उसके बड़呀 treatment यह बी हो चु किना है ने पर दिखाओ कितना है घट आ कितना है हमारे पास net profit हमारे पास 4 ख 1,5000 ख क कि यह किто जिसमें से आपने कितना रिस्टिमूट किया है? Only 50,000 क्या किया है? Distribute किया है. तो बकिका कर लिया? आपने 1 lakh को रिजर्व रग लिया. चैक है ना? तो हम distribute कितना करेंगे? Only 50,000 को है distribute करेंगे. तो यहाँ कैले केंगे To Profit and Loss to Profit Transfer to Partner Capital Account. कहां पर लोंग में और शोट में तो कितना था यह यह था हमारा 50,000 और यहां पर कितना आजेगा यहां क्या लिखेंगे यहां बहुत देंगे यहां पर 13,000 और यहां भी कितना टाल देंगे ते रहना अंगे उसके बाद कोश्चिन साइलेंट है तो हम क्या कर देते हैं टोटल कर देते हैं 165,000 तो कैपिटल थी और कितना हुआ 13,200 का आपको क्या मिल अजिए इसमें से माइनस कितना करोगे माइनस अगर आप करोगे कितना माइनस करोगे माइनस करोगे 50,000 तो अंसर कितना आएगा आपका 1,41,000 तो अंसर कितना आजेगा यहाँ 2, balance, cd कितना आजेगा 1,41,200 चिक है इसका short का अगर हम बात करें लोंग का तो यहाँ पर कितना आजेगा 1,91,200 अगर हम इसकी लोंग के calculation करें तो कितना आजेगा 1,35,000 प्लस कितना हैं 10,800 प्लस कितना आजेगा 13,000 तो हमारा आजेगा 1,58,000 और 800 चिक है 800 1,58,800 और यहाँ भी क्या आजेगा 1,58,000 और यह क्या आजेगा 800 तो ऐसे हमने डील करना पड़ेगा पिछले question के अंदर भी मैंने क्या करते था total जो profit था उसको distribute कर दे लेकिन ऐसा नहीं करना है आपने जो reserve रखा है उसके लावा जो profit है उसी को आपने distribute करना है पिछले question को भी आप crack कर लें तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही मुझे उमीद है कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपका कोई सुझाव या कोई सिकायत है तो वीडियो के नीचे comment करना न भोलिए अगर आप इस channel पे नए हैं तो channel को subscribe जिरूर कर लें ताकि जब में मैं कोई नई वीडियो प्रेट करूँ आपको उसका notification मिलता रहें धन्यवाद